हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. तो आज हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी Education Commission की, जो कि 1948 से 49 के बीच में हम बात करेंगे। उसके बाद जब भी हम किसी कमीशन की बात करते हैं तो ऑब्वियसली कमीशन कब अपॉइंट किया जाता है, जब किसी भी मुद्दे से या किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढने के लिए या जो वहाँ पे खामियां चल रही हैं वो क्या खामियां हैं और उनके लिए क्या सोल्यूशन होना चाहिए, वो रेकमेंड करने के लिए जो है कमीशन अपॉइंट किया जाता है। तो अगर आप कोई थियरी एग्जाम दे रहे हैं तो इट्स वेरी मच ऑब्वियस कि आपको रिकमेंडेशन में जो है अच्छी अच्छी बातें लिखनी है, क्योंकि कोई भी कमीशन जो है गलत बात सजेस्ट नहीं करने वाला। दूसरा जो है ओवरऑल व्यू हम इसमें बात करेंगे, क्योंकि कोई भी कमीशन की रिपोर्ट की अगर हम बात करें तो वो बहुत लंबी होती है, इसीलिए हम उसके मेजर मेजर जो रिकमेंडेशन है या हर एक चैप्टर से हम एक रिकमेंडेशन उठा लें कि भाई इस मुद्दे पे बात हुई और ये वाली बात हुई, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी Education Commission के बारे में, जिसको radhakrishnan commission के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो थे वो इसके चेयरमैन थे। और अगर इनके बारे में थोड़ी सी बात की जाए तो ये स्प्लैडिंग प्रोफेसर थे कहाँ पे, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में। किसको लेके, रिलीजन और एथिक्स को लेके। अब स्प्लेडिंग प्रोफेसर क्या होता है, तो स्प्लेडिंग प्रोफेसर के लिए जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में स्पेसिफिकली पोस्ट निकलती है जिसके लिए एप्लीकेशन मांगी जाती है। और स्प्लेडिंग क्यों बोलते हैं इस पोस्ट को, क्योंकि जब ये शुरू हुई थी ना 1936 में, तो ये ट्रायल बेसिस पे शुरू किया गया था, ये जो स्प्लेडिंग प्रोफेसर की पोस्ट थी। और स्प्लेडिंग जो है वो किससे आया, स्प्लेड के ट्रस्ट से आया, क्योंकि ये एक ट्रस्ट था जिसने इसको ग्रांट दी थी, जो इस प्रोफेसरशिप पे शिप पे काम करेगा उसके लिए उन्होंने सपोर्ट किया था, तो इसलिए स्प्लेडिंग प्रोफेसर थे ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में। और जो है ये सेकंड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी रहे हैं। ये अगर हम इस कमीशन की इन पर्टिकुलर बात करें तो 10 मेंबर्स थे इसमें। और ज़रूरत क्या पड़ी इस इस कमीशन को अपॉइंट करने की, जैसे कि हमें पता है कि कमीशन कब अपॉइंट होता है, जब प्रॉब्लम हो। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी कि यूनिवर्सिटी education से रिलेटेड क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, उसमें क्या क्या कमियां हैं, उसके बारे में बताइए। दूसरा जो है reconstruction of university for socio economic development of the nation, यानी कि उस टाइम पे भारत सिर्फ आज़ाद हुआ ही था, तो अगर आपको सोशल लेवल पे डेवलपमेंट करना है, इकोनॉमिक लेवल पे डेवलपमेंट करना है, या फिर जो है आपको ओवरऑल डेवलपमेंट की बात करनी है, तो उन किसी भी टाइप के डेवलपमेंट के लिए जो है education बहुत नेसेसरी है। तो उसी चीज़ के लिए यानी रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए जो हालात चल रहे हैं देश में उनको रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए और नेशन को जो है डेवलपमेंट की साइड ले जाने के लिए क्या ज़रूरत, इसलिए इसे कमीशन जो है अपॉइंट किया गया कि education में स्पेसिफिकली आप यूनिवर्सिटी education की बात कीजिए। दूसरा जो है इंडिपेंडेंस के बाद जो है ये फर्स्ट Education Commission था। उस टाइम पे जो है education मिनिस्टर कौन थे हमारे, हमें इस बारे में भी थोड़ा आइडिया होना चाहिए। तो सर अबुल कलाम आज़ाद जी जो हैं वो उस टाइम पे education मिनिस्टर थे।
उसके बाद हम बात करें कि इन्होंने किस तरीके से जो है स्टडी किया। अब कमीशन है, हर कमीशन का अपना एक तरीका होता है कोई भी काम करने का। तो इनका तरीका था कि इन्होंने एक क्वेश्चन बनाया, उसको अप्रोक्स जो है 600-700 लोगों के पास भेजा कि आप इसमें जो है क्वेश्चन में टिक करके दीजिए। और दूसरा ये जो है हर एक यूनिवर्सिटी में गए, उस टाइम पे जो भी इंस्टीट्यूशंस थे वहाँ पे गए, वहाँ पे टीचर्स के इंटरव्यू लिए, बच्चों से बात की। तो ओवरऑल जो है इन्होंने काफ़ी डिटेल में जो है फील्ड पे काम किया और उसके बाद जो है इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट की। अगर हम रिपोर्ट की बात करें तो 700 पेज से ज़्यादा की रिपोर्ट है ये, जिसमें 18 चैप्टर्स मेंशन हैं। अब हम इन 700 पेज में से बहुत मेजर पोर्शन जो है कि हमें क्या क्या ज़रूरत है और क्या क्या पता होना चाहिए, चाहे वो किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हो या इन जनरल अगर आप जानना चाहते हैं इंडिया के बारे में, तो उससे रिलेटेड भी हम मेजर पोर्शन कवर करेंगे इसका। अब जो 18 चैप्टर्स हैं उनमें फर्स्ट चैप्टर में जो है वो है हिस्टोरिकल रेट्रोस्पेक्ट, और जो ये चैप्टर्स हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, इनकी रिकमेंडेशंस बोलते हैं। अब जो हिस्टोरिकल रेट्रोस्पेक्ट है उसमें इन्होंने हिस्ट्री में हायर education का क्या क्या डेवलपमेंट रहा, जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं इतना लंबा डेवलपमेंट, तो वो इन्होंने मेंशन किया। जैसे इन्होंने एंशिएंट इन यूनिवर्सिटीज़ की बात की, यहाँ पे जो जो एंशिएंट यूनिवर्सिटीज़ के नाम इन्होंने मेंशन किए हैं वो सारी यूनिवर्सिटी हम जो है हमारी तीसरी चौथी वीडियो में ही जो है बात कर चुके थे। तो वो हिस्टोरिकल रेट्रोस्पेक्ट में इन्होंने स्टार्टिंग में ओवरव्यू बताया education का, हायर education का, कि पहले कैसे कैसे था, कब कौन सी यूनिवर्सिटी बनी, तो वो सारी चीज़ें इन्होंने मेंशन की। दूसरा, जब एम्स की बात आती है तो इन्होंने यूनिवर्सिटी education के क्या एम होने चाहिए, क्योंकि जब रिकमेंडेशन होती है ना तो क्या होना चाहिए की बात होती है, क्योंकि वो एक चीज़, वो सोल्यूशन रिकमेंड कर रहे हैं कि अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या होगा, ये डेवलपमेंट के लिए बेटर होगा। तो एम्स ऑफ education में जो है इन्होंने क्या क्या जो है रिकमेंड किया कि सेक्युलर होनी चाहिए, ओवरऑल जो है मोरल इंस्ट्रक्शंस होनी चाहिए। तो एम जो है education का वो इन्होंने यहाँ पे यूनिवर्सिटी education का एम एक्सप्लेन किया, जिससे कि डेवलपमेंट यानी कि एम भी उसी साइड जाएगा ना कि डेवलपमेंट हो education की, तो जो है वो डेवलपमेंट और क्वालिटी की जो है इन्होंने बात की। उसके बाद जब टीचिंग स्टाफ की बात करें यूनिवर्सिटी और कॉलेज में, जो कि थर्ड चैप्टर है, उसमें जब टीचिंग की बात आती है या स्टैंडर्ड्स ऑफ टीचिंग की बात आती है तो हर जो है कमीशन यही रिकमेंड करता है कि स्टैंडर्ड ऑफ क्वालिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए। जो स्टैंडर्ड है education का, लेवल है क्वालिटी का, वो इंक्रीज होना चाहिए, अच्छा किया जाना चाहिए। दूसरा, अगर स्टैंडर्ड ऑफ टीचिंग की बात हो रही है तो टीचर्स की बात होगी, क्योंकि टीचर्स की क्वालिटी अगर अच्छी है, वो अगर अच्छा पढ़ा रहे हैं, उनको अगर अच्छी नॉलेज मिली है तो ही वो आगे जो है सरपास कर पाएंगे कि आगे पास करें उस नॉलेज को। तो इन्होंने भी वही पे स्केल, सर्विसेज, उन सब की बात की कि जो है कंडीशंस अच्छी होनी चाहिए, एनवायरनमेंट अच्छा होना चाहिए पढ़ाने के लिए।
प्लस इन्होंने स्टडी लीव्स की बात की। स्टडी लीव्स में क्या बोला इन्होंने कि टीचर्स जो हैं उनको स्टडी लीव्स दी जानी चाहिए अगर वो हायर education करना चाहते हैं तो। अब वो हायर education चाहे वो इंडिया में करना चाहें चाहे वो अब्रोड में करना चाहें, बट वो स्टडी लीव्स उनको मिलनी चाहिए। उसके बाद जो है इन्होंने कोर्स ऑफ स्टडी और post graduate training and research की बात की। कोर्स ऑफ स्टडी में इनका कहना था कि नंबर ऑफ डेज जो है, वर्किंग डेज, वो इंक्रीज होने चाहिए, चाहे वो कॉलेज लेवल पे हो चाहे यूनिवर्सिटी लेवल पे हो। तो इन्होंने बोला कि 180 डेज जो है मिनिमम होने चाहिए जब आप कॉलेज की बात कर रहे हैं वर्किंग डेज की। दूसरा इन्होंने बोला कि ट्वेल्थ के बाद, हमें पता है ट्वेल्थ तक की बेसिक स्टडी होगी, उसके बाद तीन साल का जो है वो कॉलेज का कोर्स होना चाहिए, कॉलेज education होनी चाहिए। प्लस इन्होंने लिमिट भी डिसाइड की, क्योंकि जब हम क्वालिटी की बात कर रहे हैं तो एक 700 बच्चों से भरी हुई क्लास हो, दूसरा अगर कोई 30 बच्चों को पढ़ा रहा है तो वो वन टू वन इंटरेक्शन हो या पढ़ाने का तरीका हो, सब चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो इन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी में जो है मिनिमम 500, मैक्सिमम 3000, 3000 स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होने चाहिए। इससे ये इन्होंने लिमिट सेट कर दी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के यूनिवर्सिटी के अंदर। उसके बाद इन्होंने वही रिसर्च में जो है पोस्ट ग्रेजुएशन और रिसर्च की बात की इन्होंने कि रिसर्च में जो है आप उनको सैलरीज दीजिए जो रिसर्च स्कॉलर्स होंगे, क्योंकि रिसर्च में जब कोई इंसान आता है तो वो अपनी लाइफ के बहुत इंपॉर्टेंट ईयर्स जो है वो डेडिकेट कर रहा होता है वहाँ पे, और वो जो है ऑब्वियस सी बात है नेशन के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी हैं। तो वो कहीं ना कहीं ये जो साल है रिसर्च में जो वो लगा रहा है इंसान, वो कहाँ जा रहे हैं, नेशन डेवलपमेंट के लिए जो है कर रहा है वो। तो उस चीज़ के लिए इन्होंने कहा कि जो ब्रिलियंट माइंड्स हैं, जो एकेडमिकली बहुत अच्छे लोग हैं, उनको जो है रिसर्च में लाया जाना चाहिए, उनको सैलरीज दे के। ये बात इन्होंने की। प्रोफेशनल education की भी बात इन्होंने की, यानी अब तक जो अब एक वर्ड था हम वोकेशनल education की बात करते आ रहे थे जितने भी कमीशंस हुए, क्योंकि वो रिकमेंडेशंस थी। ऑन ग्राउंड जो है वो काम इंडिपेंडेंस के बाद शुरू हुआ कंपैरेटिवली अगर हम बात करें प्री इंडिपेंडेंस के। फिर प्रोफेशनल education में इन्होंने एग्रीकल्चर education, मेडिसिन, इंजीनियरिंग, तो इन सब की बात की कि प्रोफेशनल education पे जो है वो भी फोकस होना चाहिए। रिलीजियस education की बात करते हुए इन्होंने कहा कि कोई भी इंसान है उसका मोरल कैरेक्टर डेवलपमेंट अगर हम करना चाह रहे हैं तो उससे क्या होगा कि वो सेक्युलर होना चाहिए। सेक्युलर का मतलब ये नहीं होता कि आपको किसी के बारे में, धर्म के बारे में या किसी के बारे में पता ही ना हो, इन्फॉर्मेशन ना हो। सेक्युलर का मतलब होता है कि आप जो है हर हर धर्म के बारे में जानें। आपको जो आप इंडिया का जो है कोई पर्टिकुलर धर्म नहीं है, रिलीजन नहीं है, तो क्यों क्यों नहीं है? क्योंकि सेक्युलैरिटी की बात करते हैं हम शुरू से ही, जब से इंडिपेंडेंट, जब से इंडिया जो है वो आज़ाद हुआ है। तो सेक्युलैरिटी की जो है इन्होंने रिलीजन में बात की, रिलीजियस education में, कि सबको जो है हर, मान लीजिए कि आप हिंदू हैं तो आपको हिंदुइज्म का पता होना चाहिए, लेकिन साथ साथ आपको कुरान में जो प्रिंसिपल्स लिखे हैं उनके बारे में भी पता होना चाहिए।
तो सेक्युलैरिटी की बात की कि आपको हर धर्म की जो प्रिंसिपल्स हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। फिर इन्होंने मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन में बोला कि medium of instruction regional language होनी चाहिए, लेकिन हायर education में जो है वो इंग्लिश को भी इंक्लूड किया जाना चाहिए, क्योंकि इंग्लिश से कनेक्शन ना टूटे। क्योंकि अगर आप ग्लोबल ग्लोबल लेवल पे जाएंगे, वहाँ पे अगर आपको बात करनी है तो English is necessary for communication. So medium of instruction में इन्होंने रीजनल लैंग्वेज को बढ़ावा दिया, लेकिन इंग्लिश को भी जो है वो बिल्कुल दरकिनार नहीं किया, साइड नहीं किया। उसके बाद इन्होंने एग्जामिनेशंस में जो है रिफॉर्म्स की बात की, क्योंकि उस टाइम के एग्जामिनेशन सिस्टम जो था उस टाइम तक उसको इन्होंने क्रिटिसाइज किया। प्लस इन्होंने कहा कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए के हिसाब से जो है एग्जाम होने चाहिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ऑब्जेक्टिव टेस्ट और ओरल टेस्ट, ये जो है इन्होंने एग्जामिनेशन में चेंज, एग्जामिनेशन पैटर्न में चेंज करने की बात की। स्टूडेंट्स के वेलफेयर और एक्टिविटीज़ को भी जो है फोकस में लाया जाना चाहिए। वुमेन education पे इन्होंने फोकस किया कि जो क्वालिटी है वो जो वुमेन कॉलेजेस ओपन होने चाहिए जिसमें क्वालिटी और स्टैंडर्ड पे भी उतना ही ध्यान दिया जाए जितना बाकी कॉलेजेस पे दिया जा रहा है। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन एंड कंट्रोल की बात की, उसके अंडर इन्होंने यूजीसी की भी बात की कि क्योंकि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमेटी जो है वो 1945 में बनी थी, लेकिन अब इन्होंने यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की बात की जो कि ब्रॉड एस्पेक्ट होगा एज कंपैरिजन टू कमेटी। फिर इन्होंने फाइनेंस की बात की, क्योंकि education हो या कोई भी फील्ड हो हमें फाइनेंस प्रोवाइड करवाने पड़ेंगे, और इंडिया में जो फाइनेंसेस अलॉट किए जा रहे थे education को वो अच्छे, अगर हम बोलें तो अच्छे होना तो दूर, वो सेटिस्फैक्ट्री भी नहीं थे। तो इसलिए इन्होंने फाइनेंस की बात की कि जो है फाइनेंस और पैसा जो बजट जो है वो एलोकेट किया जाना चाहिए education को। उसके बाद इन्होंने जो है बनारस और अलीगढ़ और दिल्ली यूनिवर्सिटी के बारे में बताया चैप्टर 15 में, जिसमें ये बात करते हैं एक तो इनके डेवलपमेंट की कि ये कब से एस्टेब्लिश हुई प्लस कहाँ तक बनी। उसके बाद ये इन इन तीन यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी स्पेसिफिकली रेकमेंड कर रहे हैं कि इनके स्टैंडर्ड्स को इंक्रीज करने के लिए इंडिविजुअली क्या क्या किया जाना चाहिए। उन्होंने अदर यूनिवर्सिटीज़ की भी बात की, ये स्पेसिफिकली मेंशन की क्योंकि अलीगढ़ जो है वो 1887 में बनी थी, काफ़ी पुरानी यूनिवर्सिटी थी, उसके 30 साल तक कोई यूनिवर्सिटी नहीं बनी थी, हमें पता है। उसके बाद 1915-16 के टाइम पे जो है वो बाद में बीएचयू बनी और जो है इस्लामिया और वो यूनिवर्सिटीज़ आई, तो उन सब के बारे में भी इन्होंने यहाँ पे बात की। अदर इसके अलावा जो और यूनिवर्सिटीज़ बच गई, क्योंकि हमें मोस्ट प्रोबेबली जहाँ तक याद है इंडिपेंडेंस के बाद, जब इंडिपेंडेंस की बात करते हैं तो उस टाइम पे 20 यूनिवर्सिटीज़ थी इंडिया में, तो बाकी यूनिवर्सिटीज़ में जो है क्या रिकमेंडेशंस अलग से इनके अलावा अगर कुछ होनी चाहिए तो उनकी बात कर रखी है। न्यू यूनिवर्सिटीज़ जो है वो इस्टेब्लिश होनी चाहिए, प्लस रूरल यूनिवर्सिटीज़ पे भी जो है फोकस करने की इन्होंने बात कही, क्योंकि इंडिया जो है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड देश है, इसकी एटीन, अप्रोक्स 18% इकोनॉमी जो है वो एग्रीकल्चर से आती है। तो रूरल यूनिवर्सिटीज़ अगर फोकस में होंगी तो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री जो रिसर्च पे काम होगा एग्रीकल्चर से रिलेटेड वो ज़्यादा फोकस में आएगा। और एग्रीकल्चर से रिलेटेड इन्होंने प्रोफेशनल education में भी बात की थी, एग्रीकल्चर education से रिलेटेड। तो ये 18 चैप्टर्स जो हैं ये मेंशन है इनकी रिपोर्ट्स में, उसी को हम क्या बोल देते हैं, इन्होंने रिकमेंडेशन बोल देते हैं, जिसमें पहले ये सिचुएशन के बारे में बता रहे हैं, उसके बाद रिकमेंड कर रहे हैं कि क्या किया जाना चाहिए। सो Conclusion वाज कि ये फर्स्ट जो है Education Commission था जो कि यूनिवर्सिटी Education Commission था आफ्टर इंडिपेंडेंस, और ये इनकी रिकमेंडेशंस थी। So this was all about university education commission. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए InculcateLearning को। Thank you so much for watching.